तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप से। तो रॉ की व्यूअरशिप जो कि हर हफ्ते कम आती है, इस वीक थोड़ी सी ज़्यादा आई है एंड एवरेज आई कह सकते हैं। मतलब पहले से तो सुनने में बेटर ही लग रहा है। पिछले तीन हफ्ते क्या हाल रहे मैं आपको बता दूँ, 1.3 मिलियंस, फिर उसके बाद कुछ 1.3 मिलियंस, पिछले वीक 1.465 मिलियंस के आसपास नंबर्स थे। इस वीक व्यूअरशिप बढ़ी है, इस वीक व्यूअरशिप बढ़ के हो चुकी है 1.511 मिलियंस। तो यहाँ पे एपिसोड कैसा था आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। एपिसोड तो वैसे ही एवरेज था, ऐसा नहीं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने कुछ इंप्रूव कर दिया था रॉ में। एपिसोड पिछले हफ्तों की तरह ही था, लेकिन अंतर शायद इतना है कि कंपटीशन कम हो रहा है वीक बाई वीक एनएफएल से, क्योंकि एनएफएल जो है काफ़ी पहले पीक पे थी, अभी शायद वो चीज़ कम हो रही है। तो ऐसे में मंडे नाइट रॉ अपने व्यूअर्स रिटेन कर रही है एंड वापस से धीरे धीरे स्टेबल हो रही है। तो इसको स्टेबल बोलना भी सोच लो भाई, मंडे नाइट रॉ के लिए कितनी बेइज्जती वाली हालात है कि अगर 1.511 मिलियन व्यूअरशिप को स्टेबल कहा जा रहा है तो मंडे नाइट रॉ के एक्चुअली में हालात होंगे कैसे। 1.6 पे पहुंच जाएंगे तब तो पहुंच ही जाएंगे अपने नॉर्मल कंडीशन पे। फिलहाल के हिसाब से एपिसोड के अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग आप लोग बता सकते हो कि क्या ये व्यूअरशिप सही है, डिजर्विंग है, या ज़्यादा आनी चाहिए थी, या फिर इससे भी कम आनी चाहिए थी। कमेंट करके आप लोग बता सकते हो। लेकिन हाँ, एक चीज़ पक्की है कि अगर किसी चीज़ की व्यूअरशिप बढ़ेगी तो वो है NXT की व्यूअरशिप, और वो अगले वीक क्या किया है डब्ल्यू डब्ल्यू ने भाई, अगर आपको नहीं पता कुछ तो आप सुन के शौक हो जाओगे। Cody Rhodes, John Cena, Paul Heyman और Asuka, ये सब के सब अगले हफ्ते NXT में आएंगे। आखिर ऐसा क्या भूचाल आ गया, क्वेश्चन तो ये है। मैं आपको बता दूं भाई, टोनी खान का जो है ना बर्थडे अगले हफ्ते, और शायद उन्होंने अपनी प्रेस मीडिया स्क्रम में ए डब्ल्यू रेसल ड्रीम के बाद ये चीज़ कंफर्म करी थी कि वो अपने बर्थडे को बहुत स्पेशल बनाना चाहते हैं एंड शायद एडम कोपलैंड यानी कि एज अपना डेब्यू मैच भी उसी हफ्ते रेसल करने वाले हैं। अब मुझे नहीं पता कि सेम नाइट पे ये लोग हेड टू हेड जाएंगे या फिर क्या, हेड टू हेड तो नहीं जाने वाले, ऐसा तो मैंने सुना नहीं है। तो फिर ये इतना टफ कंपटीशन क्यों मुझे समझ नहीं आ रहा है। क्या डब्ल्यू डब्ल्यू इतनी हर्ट हो गई एज के ए डब्ल्यू साइनिंग से कि इन्होंने ए डब्ल्यू को हराने के लिए, एज को हराने के लिए John Cena, Cody Rhodes, Paul Heyman आज का सबको कंफर्म कर दिया है। तो ये ऐसा ही ए डब्ल्यू के अगेंस्ट ही लिया गया ये एक्शन है। Asuka का मैच होने वाला है रॉक्साना पेरेज से, वो NXT के अंदर कम्पीट करेंगी। Then Cody Rhodes आने वाले हैं एक बड़ी अनाउंसमेंट के साथ। एडवर्टाइज करा गया है कि Cody Rhodes will have a big huge announcement. अब ये बिग ह्यूज अनाउंसमेंट क्या है वो देखते हैं। ये टोनी खान वाली हरकतें हैं, बट फिर भी देखते हैं क्या है। JOHN Cena होने वाले हैं कार्मेलो हेस के साइड, जब कार्मेलो हेस फेस करेंगे ब्रॉन ब्रेकर को, एंड ब्रॉन ब्रेकर की साइड होंगे Paul Heyman. तो यहाँ पे चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुकी है। इतने मेजर सुपरस्टार्स NXT में कभी जाएंगे मैंने तो सोचा भी नहीं था, एट this point अगर डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन को भी अनाउंस कर दे तो वो चीज़ शॉकिंग होगी नहीं, क्योंकि JOHN Cena आ ही रहे हैं, Paul Heyman आ ही रहे हैं, तो रोमन भी आ सकते हैं भाई, कोडी आ रहे हैं तो आ, आ भी सकते हैं रोमन। काफ़ी सारे लोग जो हैं भाई मजाक बना रहे हैं cody rhodes का कि अब cody rhodes NXT में जा रहा है, मतलब अब इसकी स्टोरी वहाँ पे कंटिन्यू होगी NXT title के पीछे। वैसे डोमिनिक मिस्टीरियो भी वापस से बन चुका है NXT नॉर्थ अमेरिकन चैंपियन, तो NXT की व्यूअरशिप अब अगले हफ्ते सोच लो भाई क्या ही आएगी, वन मिलियन तो यूँ पार है यूँ, मतलब उसके तो सोचना भी नहीं है डब्ल्यू डब्ल्यू को। अभी तो ये हाइप इतनी बन गई कि उनके नॉर्मल टैलेंट्स ही वन मिलियन ला के दे देंगे। बाकी देखना होगा कि एडिशनली जो JOHN Cena आ रहे हैं, cody rhodes आ रहे हैं, Paul Heyman आ रहे हैं, Asuka आ रही हैं, उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। अब मुझे लगता है कि कहीं इस विच इस विच कह रहा हूँ सॉरी, मुझे लगता है कहीं इस बीच जो है इसी हफ्ते के दौरान डब्ल्यू डब्ल्यू एक दो और टैलेंट्स ना अनाउंस कर दी जो कि NXT में जाएंगे। तो अगले वीक का NXT जो है कम्प्लीटली मेन रोस्टर से भरा होने वाला है एंड ये AEW के कंपटीशन में करा है डब्ल्यू डब्ल्यू ने। तो देखते हैं क्या डब्ल्यू डब्ल्यू AEW को बीट कर पाती है, वो तो मैं आपको बता दूंगा, वो कर ही देगी, लेकिन अभी के हिसाब से किस एक्सपेंस पे कर रही है वो देखो। क्या डब्ल्यू डब्ल्यू को AEW को इतना सीरियसली लेना चाहिए? क्या डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए सही में AEW इतनी मायने रखती भी है? क्वेश्चन ये है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि jade cargill को लेके कुछ बड़ी अपडेट्स है। jade cargill को लेके कुछ इनको लेके प्लान्स निकल के सामने आए कि jade cargill किस ब्रांड में जाएंगी एंड कब इनका डेब्यू हो सकता है। तो पी डब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से अपडेट निकल के सामने आई है, जिस अपडेट के अंदर बताया गया है कि जो jade cargill है इनका डेब्यू आपको देखने को मिलेगा मंडे नाइट रॉ ब्रांड में, यानी कि ये रॉ ब्रांड का पार्ट होने वाली हैं। एंड अगर बात करें कि कहाँ पे ये अपीयर हो सकती हैं तो बताया जा रहा है फास्ट लेन में। यहाँ पे पी डब्ल्यू इंसाइडर की रिपोर्ट है, उसका कहना है कि jade cargill वहाँ पे प्रेजेंट होने वाली हैं। अब क्या वो वहाँ पे अपना डेब्यू करेंगी या नहीं करेंगी वो एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन वहाँ पे वो प्रेजेंट होने वाली हैं, यानी कि फास्ट लेन के लिए प्रेजेंट होंगी jade cargill. अब डब्ल्यू डब्ल्यू I hope उनको यूज़ करे और जल्दी से जल्दी डेब्यू कराए। बाकी पार्ट वो होंगी मंडे नाइट रॉ रोस्टर का। मैं तो कह रहा हूँ भाई NXT का ही पार्ट बना दो इनको भी, जब व्यूअरशिप की इतनी भूख चढ़ गई है माथे पे तो मेरे हिसाब से गलत है यार, इतना भी वो व्यूअरशिप व्यूअरशिप नहीं करना चाहिए NXT के लिए। लेकिन अब जो भी अब तो हो रहा है, अब यही है, देखना पड़ेगा। फिलहाल के हिसाब से jade cargill को लेकर यही अपडेट है कि वो मंडे नाइट रॉ रोस्टर का पार्ट होने वाली है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये रूमर भी था, पी डब्ल्यू इंसाइडर इस चीज़ को कंफर्म करते हैं। अब रॉ जो है इनको अच्छे से यूटिलाइज करेगी I believe. बाकी बात रही इनके ऑफिशियल डेब्यू की फर्स्ट अपीयरेंस की, तो शायद वो ऑन टीवी फास्ट लेन पे होगी, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Betting Odds को लेकर डब्ल्यू डब्ल्यू फास्ट लेन के Betting Odds. तो ऑड्स आ चुके हैं निकल के सामने, टोटल पाँच छः मैचेस को जीतने कंफर्म है, डब्ल्यू डब्ल्यू ने इतने किए अनाउंस। तो अभी के हिसाब से इन पाँच छः मैचेस के Betting Odds क्या हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये आप देख सकते होगे, John Cena and LA Knight versus Solo Sikoa and Jimmy Uso के मैच में John Cena and LA Knight favourite है माइनस फाइव थाउजेंड के ऑड्स के साथ। तो बहुत अच्छा खासा फासला है, Solo Sikoa and Jimmy Uso दोनों की टीम जो है प्लस थाउजेंड पे है। तो यहाँ पे easily John Cena and LA Knight victory earn कर रहे हैं। Bobby Lashley and Street Profits versus L W का मैच है, तो यहाँ पे लैशली और स्ट्रीट प्रॉफिट्स फेवरेट है माइनस फाइव हंड्रेड के ऑड्स के साथ।
देन इसके बाद मैच आ जाएगा अपना Judgment Day versus Cody Rhodes and Jey Uso. ये टैग टीम चैंपियनशिप का मैच है, यहाँ पे करीब हो सकता है मामला एक्चुअली में, लेकिन यहाँ पे Betting Odds में फेवरेट है जजमेंट डे माइनस थ्री हंड्रेड के ऑड्स के साथ एंड कोडी और जे उसो है प्लस टू हंड्रेड के साथ। Iyo Sky versus Asuka versus Charlotte Flair का मैच है। इयो स्काई यहाँ पे चैंपियन जो कि डिफेंड करेंगी टाइटल, वो फेवरेट है रिटेन करने के लिए माइनस थ्री हंड्रेड के ऑड्स के साथ। Asuka है प्लस फोर हंड्रेड के साथ एंड शार्लेट भी है प्लस फोर हंड्रेड के साथ। तो ओवरऑल यहाँ पे भी टाइटल रिटेन होगी। एंड उसके बाद एक मैच कंफर्म है अपना वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप का last man standing match Seth Rollins versus Nakamura. And यहाँ पे भी नाकामुरा के जीतने के चांसेस नहीं बताए जा रहे। According to betting odds Seth Rollins title retain करेंगे माइनस फोर हंड्रेड के ऑड्स इनके लिए एंड नाकामुरा के लिए ऑड्स है प्लस टू फिफ्टी की। तो ओवरऑल यहाँ पे भी मामला Seth rollins के पक्ष में ही है। आखिरी स्टोरी कवर करते हैं गाइस जो कि Seth rollins को ही लेके, क्या Seth rollins ये टाइटल रेन कंटिन्यू करके रेसलमेनिया तक ले जा पाएंगे? काफ़ी सारे Seth rollins के ऐसे फैंस हैं जो कि ये क्वेश्चन करते हैं कि भाई रोमन का तो सब लोग कंफर्म कहते हैं कि रोमन जो है रेसलमेनिया में टाइटल डिफेंड करेगा, रॉलिंस का क्यों नहीं कहते हैं, रॉलिंस क्या उस टाइम तक चैंपियन नहीं रहेंगे? तो ये सेम क्वेश्चन बूजर रेसलिंग से यानी कि बी डब्ल्यू से पूछा गया, तो उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आया कि अभी के हिसाब से प्लान्स तो हैं, लेकिन Seth rollins एक ऐसे चैंपियन नहीं है जिनको हराने से पहले डब्ल्यू डब्ल्यू को रोमन की तरह सोचना पड़े कि भाई रोमन को नहीं हरा सकते तो इसको कैसे हराएंगे। डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए सोचना काफ़ी ईजी हो जाता है Seth rollins के मामले में। तो ऐसे में कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ अभी के हिसाब से थोड़े बहुत चांसेस हैं कि वो भी रेसलमेनिया तक चैंपियन बन के जाएंगे। बट you know बीच में प्लान्स कभी भी चेंज हो सकते हैं because कुछ भी कॉन्क्रीट नहीं है Seth rollins को लेके। तो प्लान्स हैं बट एज सच कोई बहुत कॉन्क्रीट प्लान्स भी नहीं है, ये कुछ कहा जा रहा है। तो हो भी सकता है कि वो रेसलमेनिया तक चैंपियन बन के जाएँ भी, नो वन नोज। या ये भी हो सकता है कि फास्टलेन में ही हार जाएँ। तो अनप्रेडिक्टेबल चीज़ें हैं रॉलिंस के लिए। फिलहाल इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स है। I hope आपको वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। ऐसी ही डब्ल्यू डब्ल्यू रिलेटेड वीडियोस के लिए, अपडेट्स के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।